राम राम सभी को अब हम नानी के घर से गाऊ जाते हैं अब आपको जो मेरा होम टाउन है बांदीकूई इसको दिखाना चाहती हूँ इसलिए रिकॉर्डिंग पूरे टाइम ऑन ही रहेगी जब तक हम लोग काऊनी पहुंसते हैं तो जो बांदीकूई है इसे हम लोग जो रेल लगरी भी कहते हैं क्योंकि अप्रेल 1874 में आगराफ वर्ट और बांदीकूई के बीच में ततकालीन डाजबताने में पहली ट्रेंच चली और उसके बाद ततकालीन जैफूर महराजा सवाई मादो सिंग जी ने यहाँ पर मादो गंज के नाम से अनाजमेंटी के स्थाब नकी जो हमारा बांदीकूई है वो वैपार और रेल आगमन के कारण ही शेहर बन पाया है तो देखा जाए तो बांदीकूई के विकास की जो नीव है वो रेल ही है इसलिए बांदीकूई को हम लोग रेल नगरी के नाम से भी जानते हैं यहाँ पर भारत की सबसे बड़ी रेलवे कॉलनी है ज Vietnamese लोग फेल्ग के ली जीव कर देखा bestimm में आड़ी कॉलनी है झाल झाल पंच मुखी हमांजी का मंदिर है और इस एरियो को पंच मुखी भी कहा जाता है यहां पर दिल्ली जैसा हाल नहीं है यहां पर थोड़ी शांती है और बहुत जादा अच्छा महौल है और आपको यहां पर आके ऐसा लगेगा जैसके आप रकर्टी से जुड़ गए हूं आसपस काफी जादा मंदिर है और खेत वगेरा है करेंसे काफी ऑपकस काफी जैसरी जैसे जादा जादा लगेंसे धिसम मुट्टी से जादा किए खेता है यहां यहां पर 1 से जादा दाविशवकोदस खेता है और बहुत क में यह पहड पे बालजी का मंदिर है जो हमने लास्ट वीडियो में कवर किया है और इससे थोड़ा ही दूर हमारे गाओं है तो जोब हम मंदिर आये थे तो हम लोग अपने मामा की घरस आये थे तो उस ताइम मैं काओं नहीं बेशी है यह बोर लग रहा है यहां से रास्ता जो है मंदिर की तरफ चाता है और हम लोग सीधे जाएंगे अपने गाओं के लिए झाल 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 तो इस वीडियो का पार्ट वन मान लीजे और सेकंड पार्ट में जो है मैं अपने गाउं में जो खेत है उनको दिखाऊंगे और यह हमारे गर आ चुका है और सामने मेरी दादी बैठी होई है अब हमारी वीडियो अच्छे लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए दन्यवाद